नमस्टार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी इंडियन स्टेट्स और यूनियन टेरिट्रीज की सेरीज में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जनसंख्या के हिसाब से भारत के सबसे छोटे स्टेट सिक्किम के बारे में बात कर लेते हैं कुछ की पॉइंट्स की सबसे छोटा स्टेट है और अगर यूनियन टेरिटरी इस को एड़ करदें तो सिक्किम स्टेड करता है 7 । उपलियेशन है यहां की अरौट छे लाक बीस हजार population के according सिक्किम भारत का सबसे छोटा राज है और अगर union territories को add कर दें तो सिक्किम stand करता है पाँचोंए rank पे literacy rate यहां का है 86% literacy rate के according सिक्किम stand करता है 13th rank पर descending order में capital है यहां का gang talk और largest city भी gang talk ही है languages यहां बोली जाती है English and Nepali this is the official language इसके लावा यहां पर भूतिया, गुरूंगा, लेपचा, लिम्बू, मुकिया और तमांग जैसे languages भी शामिल है vehicle code यहां का है SK, alcohol यहां allowed है economy यहां की based है tourism और agriculture पर सिक्किम पहुँचने के लिए हम buy air आ सकते हैं September 2018 में यहां पर Packyong airport ओपन किया गया था nearest railway station के अगर हम बात करें तो यहां पहुँचने के लिए nearest railway station है New Jalpaguri, जिसका station code है NJP और New Jalpaguri से gang talk के लिए taxis easily available हो जाती आप taxi पूरी hire भी कर सकते हैं या share taxi के through भी जा सकते हैं total distance New Jalpaguri यानि Silliguri और gang talk के बीच का है approximately 115 km जो पहुँचने के लिए चार घंटे approximately हमें लगते हैं दूस्तों बात कर लेते हैं state के बारे में सिक्किम भारत का दूसरा सबसे छोटा राज और सबसे कम अबादी वाला राज होने के बावजूद सिक्किम प्रकृती से प्रेम करने वालों के लिए सुर्ग है देश के पूर्वोतर हिस्से में सिक्किम के दच्छड में पश्चिम बेंगॉल और यह अपनी अंतरास्चि सीमा दच्छडपूर में भुटान के साथ पश्चिम में नेपाल के साथ और उत्तर पूर में छीन के तिबबत के साथ साज़ा करता है खुबसूरत पहाडों, गहरी घाटियों और बायो डैवर्सिटी के कारण सिक्किम सेलानियों का सबसे पसंदीदा स्पॉर्ट है गैंग्टोक सिक्किम का सबसे बड़ा शहर होने के अलावा यहां की राजधानी भी है गैंग्टोक 5500 फीट की उचाई पर शिवालिक की पहाड़ियों पर इस्थित है गैंग्टोक से दुनिया के तीसरे सबसे उचे परवत कंचन जंगा का नजारा देखा जा सकता है सिक्किम का कुल इलाका लगबख 7000 स्क्वाइर किलोमेटर का है और यहां की आबादी 620000 के आसपास है इस राजी का ज़्यादा तर इलाका पहाड़ी है और सिक्किम की गर्मियां भी सुहावनी होती है क्योंकि गर्मियों में भी तापमान बमुश्किल 28 डिगरी के उपर जाता है सिक्किम की सर्दियां बहुत कडाके की और कपकपाने वाली होती है क्योंकि तब तापमान इशुन से भी नीचे चला जाता है सन 1975 में सिक्किम भारत का हिस्सा बन गया था और तब से ही यहां का राजनीतिक धाचा देश की बाकी हिस्सों जैसा है यहां की विधान सबा में 32 मेंबर्स होते हैं जो की चुनाओं की जरिये चुने जाते हैं दोस्तों बात कर लेते हैं बेस्स टाइम टू विजिट की सिक्किम जाने का सबसे अच्छा समय मई से लेके सेप्टेंबर के महिने तक का होता है इन महीनों के दोरान यहां का अधिक्तम तापमान 28-30 degree centigrade के बीच होता है इन महीनों में उत्तरी सिक्किम का मौसम ठंडा रहता है जुलाई और सेप्टेंबर के महीनों में यहां हलकी बारिश होती है सर्दियों में यहां का तापमान 0 degrees से भी नीचे हो जाता है जो आपको यात्रा को कठिन बना सकता है इसलिए हम आपको सिक्किम की यात्रा करने की सलाह नहीं देते उस टाइम पर अगर आप सिक्किम की यात्रा का योजना बना रहे हैं तो एपरिल और मई की महिने यहां की यात्रा के लिए सबसे अच्छे हैं दूस्तों बात कर लेते हैं places to visit in सिक्किम first is गैंक टॉक गैंक टॉक सिक्किम का सबसे बड़ा शहर होने के साथ-साथ यहां की राजधानी भी है गैंक टॉक में स्टे करने के लिए सभी प्रकार के होटेल से यहां मौजूद है और गैंग टॉक को आप एक हाल्ट के तरीके से यूज कर सकते हैं यहां की अपनी आगे की यात्रा के लिए यूकसॉम यूकसॉम सिक्किम के पच्चिमी हिस्से में लोकेटिड है यूकसॉम एक छोटा सा गाउं है जो की अपनी प्रिस्टाइन ब्यूटी और रस्टिक अपील के लिए जाना जाता है सौंगू लेक सौंगू लेक को हम आम बोलचाल की भासा में चांगू लेक के नाम से भी जानते हैं चांगू लेक गैंटॉक से 38 किलोमेटर के डिस्टेंस पर लोकेटिड है और ये 12,400 फीट की उचाई पर है चांगू लेक इंडिया के वन अप दे हाइस्ट लेक में से एक है नाथूला पास अगर आप सिक्किम आ रहे हैं तो नाथूला पास is a must visit place 14,000 फीट की उचाई पर लोकेटिड नाथूला पास पूरे वर्ल्ड का सबसे हाइस मोटोरेबल रोड है और नाथूला पास सिक्किम को शाइना से कनेक्ट करता है पेलिंग पेलिंग हिमालियन ब्यूटी को एंजॉय करने के लिए सबसे अच्छी जगह है सिक्किम में यहाँ से आप कंचन जंगा के पीक को अच्छे तरीके से एक्सपीरियंस कर सकते हैं लाचूंग लाचूंग 8,610 फीट की उचाई पर स्थित है और यह सिक्किम का पॉपुलर स्नोर डेस्टिनेशन के लिए फेमस है रवैंगला रवैंगला एक सीनिक टाउन है जो की गैंटोक और पैलिंग के बीच में स्थित है यह टाउन सिक्किम में बहुत सारे ट्रेकिंग को होस्ट करता है रुम्टेक मॉनेस्टरी रुम्टेक मॉनेस्टरी सिक्किम की वन अफ दे लार्जेस्ट मॉनेस्टरी में से एक है और इसके साथ साथ रुम्टेक मॉनेस्टरी वन अफ दे ओल्डेस्ट मॉनेस्टरी भी है नामची नामची का मतलब होता है Top of the Sky और जब हम यहाँ विजट करते हैं तो यह चीज एकदम पूरी तरीके से प्रूव हो जाती है नामची गैंग टॉक से 92 किलोमेटर के डिस्टन्स पर है और अप्रॉक्सिमेटली 5500 फीट की उचाई पर यह प्लेस लोकेटिड है नामची सिक्किम के खुबसूरत शहरों में से एक है जुलुक जुलुक अप्रॉक्सिमेटली 10,000 फीट की उचाई पर लोकेटिड है और यह सिक्किम में घूमने के लिए one of the best destination माना जाता है जुलुक से हम कंचन जंगा परवत का panoramic view का आनन्द ले सकते हैं दोस्तों बात कर लेते हैं सिक्किम की कुछ unique चीजों के बारे में सिक्किम को इंडिया का पहला organic state का दरजा प्राफ्थ है सिक्किम इंडिया का सबसे least population वाला राज्य है सिक्किम में स्थित कंचन जंगा परवत, इंडिया का सबसे उचा और पूरे वर्ल्ड का तीसरा सबसे उचा परवत है तो दोस्तों ये थी कुछ महत्पूर जानकारी भारत के सबसे छोटे राज इस सिक्किम के बारे में उमीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना ना भूलें आपका एक लाइक हमारे आत्म विश्वास को कई गुना बढ़ा देता है इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और ऐसे ही इंटरस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आपका समय शुब हो विश्वा झाहर बंग जरूर करुषैंट बढ़ा ज करुषैंट जरह् sub अन्यवाद जरूर को भ्र्रॉ्ण अवे मिए वीडियो का 여ई वीडियोका स्टच्से के लाफ चैन रे चैनल प sailors, 비alah Isabella I'm a waste of time in the bathtub We don't gotta rush, no, never gonna rush, no My life's in a slow-mo, always in a slow-mo I still show up all the time Stay a minute, another minute Hold on a second, I love this moment, yeah Stay a minute, another minute Hold on a second, I love this moment, yeah Stay a minute, another minute Hold on a second, I love this moment, yeah Stay a minute, another minute Hold on a second, I love this moment, yeah